हमारे चैनल में नए देखिए यहाँ पर सब्सक्राइब का लाल बटन और बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो की सूचना प्राप्त होती रहे। आज हम बात करेंगे फिक्स डिपॉजिट और शेयर में अगर आपने invest किया है तो दोनों में किसमें ज़्यादा return मिलता है। अगर आपने 16 साल पहले HDFC bank में या किसी और बैंक में पचास हज़ार की FD कराई होती और वहीं पे HDFC bank के आपने फिफ्टी थाउजेंड के करीब सोलह साल पहले शेयर ख़रीदे होते तो किसमें कितना return आपको मिला होता, आइए कैलकुलेशन करके मैं आपको बताता हूँ, देख लेते हैं। देखिए आज HDFC bank limited का भाव है जो सात मई 2019 को एक बज के उनतीस मिनट पर तेईस सौ पैंतीस रुपया और सात रुपये की अपसाइड पे दिखा रहा है। तो चलिए कैलकुलेटर को हम यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। मैजिक ऑफ कंपाउंडिंग, हमने यहाँ पे invest किया करीब फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ और इन्वेस्टमेंट पीरियड था सोलह साल, sixteen years. Rate of interest हमने हाई किया हुआ है यहाँ पे नाइन परसेंट मैक्सिमम, जो आजकल मुझे लगता है सीनियर सिटीज़न भी अगर लंबे समय के लिए उनको यही देती होंगी बैंक के। हमने एक रख लिया, अमूमन आठ से नौ के बीच या सात से नौ के बीच में रहता है। और एनुअली कैलकुलेट करते हैं तो आता है करीब एक लाख अट्ठानवे हज़ार पाँच सौ पंद्रह रुपये आपको सोलह सालों में। आपने पचास हज़ार अगर invest किया था दो हज़ार तीन में, सोलह साल पहले, तो आज आपको एक करीब दो लाख रुपए, जो कि interest earn one lakh forty forty eight thousand five one five और प्रिंसिपल अमाउंट है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़, करीब दो लाख लमसम आप मान के चलिए। और यहीं पे हम आपको दिखाएंगे कि अगर <clears throat> यहाँ पे आपने दो हज़ार तीन में, ये देखिए फोर्टी एट है तो फिफ्टी रुपीज़ हम मान लेते हैं, दो हज़ार अप्रैल दो हज़ार तीन में पचास रुपये HDFC bank का भाव था और आपने एक हज़ार शेयर्स ले लिए, फिफ्टी थाउजेंड के हो गए। और डिविडेंड तो हमने काउंट ही नहीं किया, डिविडेंड जो हर साल मिलता है आपको टैक्स फ्री, वो तो हमने काउंट ही नहीं किया। और देखिए एक हज़ार शेयर्स आपके यहाँ पे, ये देखिए रेड पे येलो दिख रहा है ना, फेस वैल्यू दस से जो है दो की फेस वैल्यू पे आ गया था स्टॉक। तो आपके जो शेयर्स हैं वो स्प्लिट हो गए इस कंपनी के, तो हो गए एक हज़ार से सीधे फाइव थाउजेंड शेयर्स। तो यहाँ पे आपके शेयर्स हो गए पाँच हज़ार। लेकिन मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि हो सकता है आप लोगों में से कुछ को ये शंका हो कि जो प्राइस है वो इसी हिसाब से अपने आप को करेक्ट करके इस चार्ट पे दिखाया गया है, नहीं तो ये आज इसका प्राइस तेईस सौ के आसपास नहीं होता, ये होता कम से कम दस हज़ार के ऊपर। तो प्राइस करेक्टेड है। तो अब हम देखेंगे कि पाँच हज़ार शेयर्स हो चुके हैं और five thousand shares into five thousand shares, आज का जो भाव है लमसम हम तेईस सौ मान लेते हैं, नॉट पैंतीस, तेईस सौ रुपये और टू थ्री जीरो, और जब इसको हम एक करोड़ पंद्रह लाख हो चुके, तो आपने देखा अगर आपने शेयर में invest किया हुआ fifty thousand in two thousand three, सोलह साल पहले आपने फिफ्टी थाउजेंड अगर आपने इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, शेयर्स लिए हुए हैं HDFC bank के, तो आपके एक करोड़ पंद्रह लाख हो गए हैं, जबकि फिक्स डिपॉजिट में अगर सेम अमाउंट आपने invest की हुई है तो वो हो गई करीब दो लाख। तो ज़बरदस्त return इस बैंक ने दिए हैं। और अभी कुछ दिन पहले हमने HDFC bank के जो क्यू फोर के रिजल्ट्स आए थे तो हमने बताया भी था आपको कि कैसी बैंक है। लगातार देखिए जिस पैटर्न पे ये चल रहा है चार्ट, ग्रोथ है और पोटेंशियल इसमें इतना ज़बरदस्त कि आने वाले समय में भी ये बैंक आपको काफ़ी बनवा के पैसा दे के जाएगी। मार्केट कैप है छः लाख छत्तीस हज़ार नौ सौ इक्यावन रुपये का, छः लाख छत्तीस हज़ार नौ सौ इक्यावन करोड़ की, और बुक वैल्यू है फोर एट सिक्स की, और इंडस्ट्री पी है थर्टी टू की, डिलीवरेबल है सिक्सटी फाइव परसेंट, और dividend yield of course dividend pay करता है। फेस वैल्यू देखिए यहाँ पे दो की स्प्लिट हुआ था। और इसके जो रिजल्ट्स आए फाइनेंशियल की वो भी हम एक नज़र देख लेते हैं। ये देखिए लगातार ग्रोथ, जहाँ इंटरेस्ट अर्निंग में जून अठारह में थी बाईस हज़ार पाँच सौ अड़तालीस करोड़, वहीं सितंबर अठारह में हो गई चौबीस हज़ार एक सौ निन्यानवे करोड़, और दिसंबर अठारह में क्यू थ्री में हो गई पच्चीस हज़ार आठ सौ नाइन्टी करोड़, और मार्च उन्नीस में छब्बीस हज़ार तीन सौ तैंतीस करोड़ के इंटरेस्ट अर्निंग हुई। ज़बरदस्त लगातार इसमें ग्रोथ है। और वहीं नेट प्रॉफिट में अगर हम चलते हैं तो देखिए नेट प्रॉफिट में जून अठारह में थी चार हज़ार छः सौ एक करोड़ की, और वहीं सितंबर अठारह में हो गई पाँच हज़ार पाँच करोड़ की, दिसंबर अठारह में हो गई पाँच हज़ार पाँच सौ पचासी करोड़ की, और मार्च उन्नीस के Q four financial year two thousand nineteen में हो गई five thousand eight eight five crore की। तो ज़बरदस्त इंटरेस्ट नेट प्रॉफिट में भी ग्रोथ है। तो इससे आप समझ सकते हैं कि बैंक कितनी बड़ी ग्रोथ कर रही है और आपका पैसा कितना return आपको इसमें से मिल सकता है। तो एक छोटी सी कंपैरिजन की जानकारी मुझे देनी थी फिक्स डिपॉजिट में और HDFC bank के Equity shares में। हालांकि बहुत सारी बैंकें हैं जिनमें पोटेंशियल नहीं होता, अगर आप पी एस यूज़ की बैंक के देंगे जिस हिसाब से प्राइवेट बैंक अच्छा return दे रहे हैं, पी एस यूज़ की नहीं दे रही हैं, लेकिन काफ़ी अच्छी बैंक है। शॉर्ट टर्म के लिए भी कोई एस बी आई वगैरह काफ़ी अच्छा return देती है। तो मैं यहीं पे अपना वीडियो वाइंड अप करना चाहूँगा फ्रेंड्स, होप आपको पसंद आया होगा। चलिए बने रहिए हमारे साथ, और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.